RCB versus SRH की ड्रीम इलेवन टीम ढूंढ रहे हो, बहुत सही जगह पे आए हो। नो हवाबाजी, ओनली आपको यहाँ पे नॉलेज मिलेगा जिसके बेस पे आप खुद से अपनी एक बेहतर टीम बना के और अच्छा विन भी कर पाओगे। बस आपको ये पूरा वीडियो देखना है, लॉजिकल इन्फॉर्मेशन शेयर किया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं बिना टाइम लिए हुए। ये जो मुकाबला है चिन्ना स्वामी के स्टेडियम पे खेला जाएगा। रेन के चांसेस नहीं है, पूरा मैच होता हुआ दिखेगा। चिन्ना स्वामी का स्टेडियम होता कैसा है, इन शॉर्ट ये विकेट बल्लेबाजी के लिए ज़्यादा अच्छा रहता है। अगर आप देखोगे तो मोस्ट ऑफ द केसेस में यहाँ रन्स बनते हुए दिखते हैं। अगर आप देखोगे ओवरऑल डोमेस्टिक मुकाबले 155 खेले गए, एक का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है। लास्ट सीजन जो आईपीएल हुआ था यहाँ पर सात मुकाबले खेले गए थे, एक सौ अट्ठानवे का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, 191 का सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर, 26 विकेट स्पिनर, चौवन विकेट पेसर्स ने निकाले थे। इस सीजन यानी कि जो अभी टूर्नामेंट करंट टूर्नामेंट चल रहा है, तीन मुकाबले खेले गए, तीनों मुकाबलों का एवरेज स्कोर 180, सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर 168, स्पिन को नो, पेसर्स को 24। यानी आप देख रहे हो कि हाँ, यहाँ पर बल्लेबाजी के लिए अच्छा विकेट रहा है ओवरऑल, चाहे आप पिछले सीजन का देख लो या इस सीजन का देख लो। ये रहे वो तीन मुकाबले जो खेले गए, एक सौ छिहत्तर चेज हो गया, एक सौ बयासी चेज हो गया, एक सौ इक्यासी चेज नहीं हो पाया, आरसीबी की टीम खराब खेली। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बल्लेबाजी के लिए ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा कठिन है बल्लेबाजी करना। अगर खुद बल्लेबाज खराब ना खेले तो ये विकेट काफ़ी अच्छा है बल्लेबाजी के लिए, ठीक है। इसके अलावा हम बात करते हैं दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल। आरसीबी की टीम छः में से एक जीती है, पाँच हारी है। टूर्नामेंट में बढ़ बने रहना है तो आने वाले सारे मुकाबले जीतने पड़ेंगे। कौन राइट हैंडर, कौन लेफ्ट हैंडर है, कौन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, कौन ऑफ ब्रेक स्पिनर है, कौन लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम, कौन राइट आर्म फास्ट मीडियम, ये चीज़ें आप देखते हुए चलो। यहाँ पर आपको दो लेफ्ट हैंडर देखने मिलेंगे टॉप ऑर्डर में, वहाँ पे या तो Will Jacks या मैक्सवेल आपको पावर प्ले में गेंदबाजी करते हुए देख सकते हैं। आरसीबी की टीम की बात करें, इनकी टीम आउट ऑफ फॉर्म है। एक दो प्लेयर को छोड़ दो तो जैसे विराट कोहली और फाफ डु प्लेसिस को छोड़ दो, दिनेश कार्तिक को छोड़ दो, तो इनकी टीम से Will Jacks ने आठ रन और एक विकेट लास्ट मैच में किया। विराट कोहली ने अच्छा किया लास्ट मैच को छोड़ दो तो, फाफ ने अच्छा किया है, रजत पाटीदार ने लास्ट मैच में अपनी फॉर्म दिखाई और दो मैचेस में अच्छा स्कोर किया है। मैक्सवेल फ्लॉप रहे पूरे सीजन, यहाँ पे दो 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 विकेट निकाल लिया था। दिनेश कार्तिक ने अच्छा किया है, लोमरोर ने कुछ खास नहीं किया, एक दो मैच छोड़ दो तो। यहाँ पर विजय कुमार ने लास्ट मैच में एक विकेट, उसके बाद आकाशदीप एक विकेट, रीस टॉपली ने डिसेंट परफॉर्मेंस किया, उतना अच्छा नहीं, सिराज तो फ्लॉप ही रहा है। तो इनकी टीम इस वजह से थोड़ा सा आउट ऑफ फॉर्म दिख रही है क्योंकि मोस्ट ऑफ द प्लेयर भी आउट ऑफ फॉर्म है। इनके जो पावर प्ले के गेंदबाज हैं, अगर आप वो देखोगे या अपनी अभी आपने इंपॉर्टेंट प्लेयर देखा, रिसेंट फॉर्म देखा, पावर प्ले के जो गेंदबाज है रीस टॉपली, आकाशदीप, मोहम्मद सिराज। डेथ में इनके पास है रीस टॉपली, मोहम्मद सिराज और आकाशदीप, ये लोग डेथ में आते हैं, लेकिन इसमें से भी रीस टॉपली का ऑलमोस्ट श्योर है, मोहम्मद सिराज और आकाशदीप कभी भी चेंज हो सकते हैं। यहाँ पर जो इनकी टीम से ठीक ठाक ओवर की गेंदबाजी करते हुए दिख सकते हैं, देखो एक तो रीस टॉपली, मोहम्मद सिराज और उसके बाद आकाशदीप और विजय कुमार वैशाख, ये चार इनके मेन गेंदबाज हैं जो ठीक ठाक ओवर करते हुए दिखेंगे। मैक्सवेल और Will Jacks आपको आपस में शेयर करते हुए दिखेंगे। लास्ट मैच में इन्होंने एस चौहान को इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे लेके आए थे क्योंकि विकेट जल्दी गिर रहे थे। अगर इनकी टीम यहाँ तक विकेट नहीं देती है तो हो सकता है एस चौहान की जगह एक एक्स्ट्रा बॉलर आए, तो जो एक्स्ट्रा बॉलर आएगा ना वो मैक्सवेल और जो मैंने Will Jacks का बताया पांचवें गेंदबाजी ऑप्शन, उसके साथ मतलब तीन तीसरा ऑप्शन और आ जाएगा और वो तीनों मिल के चार ओवर करते हुए दिखाई देंगे, ठीक है।
ये इनके बेंच प्लेयर्स हैं, अगर इनमें से कोई खेलता है तो देख सकते हो। ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स है, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा, देखते हुए चलना। ईजी वे ईजी वे में लिखा हुआ है, जैसे मान लो Mahipal Lomror, left hand batsman, left arm orthodox bowler, नब्बे मैच की चौरासी इनिंग में अठारह सौ छियासठ रन, सत्ताईस का एवरेज है, एक सौ सत्ताईस का स्ट्राइक रेट, ग्यारह बार पचास है। नब्बे मैच की इकतालीस इनिंग में नौ विकेट है। ये इनका रिसेंट फॉर्म है लिस्ट ए में इस टूर्नामेंट से पहले। इस टूर्नामेंट का रिसेंट फॉर्म ऑलरेडी मैं आपको दिखा चुका हूँ अभी स्कोर कार्ड के साथ। तो इसमें कोई न्यू प्लेयर खेलता है ना तो बड़ा काम का ये स्टैट्स आपको देखने मिलेगा, उसका स्टैट्स क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे वो देखते हुए चलना। वैसे मैंने आपके लिए आसानी के लिए निशान लगा दिया, जो अच्छा स्टैट्स रखता है ना उसको येलो कलर से मेंशन कर दिया। इसके अलावा दोस्तों टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री और बहुत इंपॉर्टेंट है, फटाफट जाओ जुड़ जाओ। एक ही तरीका है हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ने का, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है। और बाई चांस आपने कभी टेलीग्राम चैनल लीव कर दिया, आपको दोबारा ढूंढना हो तो आप हमारे यूट्यूब आप यूट्यूब पर आओ, Fantasy Buzz सर्च करो, हमारा चैनल दिखेगा यूट्यूब का। कोई भी वीडियो खोलो, हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, तो भटकना नहीं है ज़्यादा, ठीक है। एसआरएच की टीम की बात करें, थोड़ा सा फेवर हो सकता है, फेवरेट इनकी टीम दिख रही है अगर आप देखोगे तो। Travis Head, Abhishek Sharma, Aiden Markram, Heinrich Klaasen, Pat Cummins और नटराजन इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अब लास्ट मैच में राहुल त्रिपाठी को ये एज इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे लेके आए थे, क्योंकि इनके टॉप ऑर्डर के विकेट्स जल्दी गिर गए थे जो पंजाब के अगेंस्ट मैच था। अगर टॉप ऑर्डर का विकेट जल्दी नहीं गिरता तो हो सकता है राहुल त्रिपाठी की जगह मयंक मार्कंडे को एक बॉलर एक्स्ट्रा लेके आते, ऐसा हो सकता था। ये ध्यान रखना आप लोग कि राहुल त्रिपाठी की जगह एक एक्स्ट्रा बॉलर कभी भी बढ़ सकता है। अब देखो फॉर्म देखो, ट्रेविस हेड ने ठीक ठाक किया, वैसे एक मैच में अच्छा किया ज़्यादा। अभिषेक शर्मा ने भी ठीक किया, ये वाला मैच छोड़ दो तो। एडन मार्करम ने भी अच्छा किया है, बयालीस यहाँ पचास। नीतीश कुमार रेड्डी ने काफ़ी इंप्रेस किया लास्ट मैच में, चौंसठ रन भी बनाया और एक विकेट भी निकाला है। हेनरिक क्लासेन ने स्टार्ट में अच्छा किया था, लास्ट के कुछ मैचेस में ज़्यादा मौके नहीं मिले, इस मैच में मौका मिला तो फ्लॉप हो गए थे। पैट कमिंस का परफॉर्मेंस ठीक है, उतना ख़राब नहीं है, उतना अच्छा भी नहीं है। बी कुमार ने लास्ट दो मैचेस में तीन विकेट निकाले। उनादकट का परफॉर्मेंस ठीक तो है लेकिन रन्स बहुत खर्चे हैं। टी नटराजन ने काफ़ी अच्छा किया, अभी तक पाँच विकेट निकाला है तीन मैच में। इनकी टीम से जो पावर प्ले के गेंदबाज बी कुमार और पैट कमिंस है, डेथ में पैट कमिंस और बी कुमार के ज़्यादा चांसेस और टी नटराजन के, ठीक है। पैट कमिंस, सॉरी मैं बोल रहा हूँ बी कुमार और टी नटराजन के ज़्यादा चांसेस है, मैंने पैट कमिंस का नाम ले लिया। बट लास्ट के मैचेस से ना ये भी एक एक ओवर लेके आ रहे हैं और ये भी एक एक ओवर, लेकिन इन दोनों के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। अब इनकी टीम से ना देखो शाहबाज अहमद और नीतीश कुमार रेड्डी बॉलिंग शेयर करते हैं, बाकी बी कुमार, पैट कमिंस और टी नटराजन ये तीन हाई चांसेस है चार चार ओवर डाले। उसके बाद उनादकट अगर महंगे साबित होते हैं तो इनका भी ओवर कट जाता है और वो कटा हुआ ओवर शाहबाज अहमद और नीतीश कुमार रेड्डी में शेयर होगा। अब जैसे मैंने बोला लास्ट मैच में राहुल त्रिपाठी आ गए थे इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे, अगर एक एक्स्ट्रा बॉलर आते हैं तो फिर मयंक मार्कंडे अगर आते हैं तो हो सकता है कि ये जो तीन है ये मिल के जो बचे हुए चार ओवर वो डाले, लेकिन हो सकता है जिस तरीके से शाहबाज अहमद और नीतीश कुमार रेड्डी ने बॉलिंग संभाल ली थी, मुझे लगता है वो एक एक्स्ट्रा बैट्समैन के साथ ही खेलेंगे, ठीक है। मार्को एंसन अगर खेलते हैं तो इनका परफॉर्मेंस क्या रहा है वो देख सकते हो। इनके भी प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा, ईजीएस्ट वे में लिखा हुआ है ताकि आप इजीली समझ जाओ, ठीक है। तो ज़्यादा आप लोगों को दिमाग नहीं लगाना है, जो अच्छा प्लेयर रखता है स्टैट्स अच्छा रखता है उसको मैंने इन शॉर्ट येलो कलर से मेंशन कर दिया है, ठीक है। पढ़ने का मेथड भी ईजी है। आ, ये जो रिसेंट फॉर्म है इस टूर्नामेंट से पहले का, इस इस टूर्नामेंट का रिसेंट स्कोर ऑलरेडी मैं आपको स्कोर कार्ड के साथ दिखा चुका हूँ, ठीक है। इसके अलावा Real11 पे साइन अप नहीं किया तो कर लो, बहुत देर कर रहे हो, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको कहीं नहीं मिलेगी इस प्लेटफॉर्म पे। देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आपका टीडीएस कटता है, यहाँ पे आपका टीडीएस बचेगा। अगर बस उसके टर्म एंड कंडीशन है, आपको आईपीएल भर विड्रॉल नहीं करना है, आईपीएल के बाद विड्रॉल करो, आपका जो टीडीएस है वो बचेगा, ठीक है। बीस हज़ार तक की टीडीएस की छूट है, रिफंड हो जाएगा वो। इसके अलावा एंट्री फीस का कंपेरिजन करके देखो, किसी भी साइट पे, किसी भी साइट पे ये वाला जो एंट्री फीस अदर साइट का, ये वाला एंट्री फीस इसका, ये सेविंग्स है आपकी। और अगर आप महीने भर खेलते हो ना तो ये छोटा छोटा करके बहुत लॉन्ग अमाउंट हो जाएगा और वो अमाउंट आपका बचेगा। और ये अमाउंट अभी आप जहाँ खेल रहे हो ना वेस्ट कर रहे हो, गंवा रहे हो, ये यहाँ पे बचा सकते हो, टीडीएस भी बचा सकते हो। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाकर साइन अप करो। और यही नहीं, यहाँ पे आप ओपिनियन ट्रेडिंग भी दे सकते हो। देखो मैंने एक चीज़ देखा है, काफ़ी लोग ये जज कर लेते हैं कि आज कौन सी टीम जीतेगी, और अच्छा भी होता है ओपिनियन ट्रेडिंग। यहाँ पे आप आओ, ओपिनियन में आओ, ट्रेडिंग में आओ, यहाँ पे पूछा गया बेंगलुरु क्या इस मैच को जीत पाएगी, आपको लगता है येस तो येस पे करो, नो पे लगता है तो नो पे करो। मुझे लगता है नो तो मैं नो पे करूँगा। जो टीम पहले टॉस जीतेगी क्या यहाँ पे पहले बल्लेबाजी का फैसला लेगी, आपको लगता है येस तो आप येस पे करो, नो पे लगता है तो नो पे करो। सिंपल ट्रेडिंग करना है, येस और नो में आंसर देना है, ओपिनियन ट्रेडिंग, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आपका अमाउंट थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है ट्रेड के अकॉर्डिंग, लेकिन अगर आपको अमाउंट ऊपर नीचे नहीं करना है, गारंटीड विनिंग चाहिए, तो ये तो ट्रेडिंग था, ये प्रो प्ले में आ जाओ जस्ट इसके बगल में। इसमें कौन सी टीम जीतेगी, बेंगलोर तो दस के बीस मिल जाएंगे, हैदराबाद तो दस के उन्नीस मिल जाएंगे, और ये गारंटीड है, जितना दिखेगा उतना मिलेगा। तो इसमें भी आप लोग खेल सकते हो, ठीक है। तो ये आपकी चॉइस है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाके साइन अप कर लो। अब दोनों टीमों के बीच में बाईस बार मुकाबले हुए, आरसीबी ने दस बार, एसआरएच ने बारह बार जीता है। लेकिन लास्ट चार मैच में से क्या हुआ है, यहाँ आरसीबी जीती है मोस्ट रिसेंट, ये आरसीबी जीती, ये दोनों एसआरएच जीती है। तो अब इन चारों मैच में प्लेयर्स का कैसा परफॉर्मेंस है वो देखते हैं। ये वाला मैच, इसमें क्लासन का हंड्रेड और विराट कोहली का हंड्रेड थे, फफ के यहाँ पे इकहत्तर, बाकी सॉरी एक सेकंड आजा भाई एक सेकंड, हाँ फफ के और विराट, सॉरी फफ के इकहत्तर, विराट के और क्लासन के हंड्रेड थे। बाकी यहाँ पर आओ तो यहाँ पे फिर से फफ का नाम है, पटीदार ने अड़तालीस, ग्लेन मैक्सवेल के तैंतीस रन एक, त्रिपाठी के अट्ठावन रन। ये वाले मैचेस में आओ, यहाँ पे सिर्फ मैक्सवेल का परफॉर्मेंस था, अभिषेक शर्मा के सैंतालीस, मार्को एंसन के तीन, नटराजन के तीन विकेट। यहाँ पर अभिषेक शर्मा के तेरह, बी कुमार के एक, मैक्सवेल के यहाँ चालीस।
तो ये लास्ट चार मैच की बात करी, अब ओवरऑल देखते हैं, यानी हिस्ट्री में जब भी इनके बीच में मुकाबला आता है तो हेड टू हेड और वेन्यू किसका अच्छा रिकॉर्ड है, प्लेयर वाइज टीम वाइज देखते हैं। पहले हम देखेंगे आरसीबी का टीम का हेड टू हेड एंड venue. ये हेड टू हेड यानी अगेंस्ट एसआरएच, ये सब प्लेयर्स का रिकॉर्ड है और ये वेन्यू का रिकॉर्ड है। और जिसका अच्छा रिकॉर्ड है जैसे फॉफ का अगेंस्ट एसआरएच सत्रह मैच के सोलह इनिंग में चार सौ चौरासी रन पैंतीस का एवरेज, तो मैंने येलो कलर से मेंशन कर दिया। विराट कोहली का भी पैंतीस का एवरेज है अगेंस्ट एसआरएच और इस वेन्यू पे फफ का सैंतालीस का एवरेज इस वेन्यू पे और विराट कोहली का इकतालीस का एवरेज है, यानी दोनों का अच्छा रिकॉर्ड है head to head and venue पे। रजत पाटीदार एक मैच खेले अड़तालीस बनाया अगेंस्ट एसआरएच। मैक्सवेल चौबीस का एवरेज है अगेंस्ट एसआरएच और सोलह मैच में चार, इस वेन्यू पे सोलह मैच में तीन सौ चौंतीस रन बाईस का एवरेज है, सोलह मैच में नौ विकेट निकाले इस वेन्यू पे, डिसेंट सा रिकॉर्ड है। लोमरोर दो मैच में चालीस रन बनाए और यहाँ पे बीस का एवरेज है, उतना अच्छा नहीं है। करण शर्मा छः मैच में ग्यारह इस ग्राउंड पे, लेकिन इस टीम के अगेंस्ट छः मैच में पाँच। सिराज दस मैच में नौ इस टीम के अगेंस्ट, लेकिन इस ग्राउंड पे अठारह मैच में बाईस। विजय कुमार वत्सा की इस टीम के अगेंस्ट नहीं खेले और छः मैच में आठ विकेट है इस वेन्यू पे। चार मैच में चार विकेट है यश दयाल का, आ, लेकिन ये इस टीम के अगेंस्ट दो मैच में दो विकेट है, डिसेंट सा रिकॉर्ड है। अब ऐसे ही हम लोग एसआरएच की टीम का बात करेंगे। दोस्तों एक चीज़ मैं आपसे बोलना चाहूँगा, वीडियो लाइक कर दिया करो। आप लोग लाइक नहीं करते हो तो मुझे ऐसा लगता है कि सपोर्ट नहीं मिल रहा है। मेरे एफर्ट अगर आपको अच्छे लगते हो तो ही लाइक करना, ऐसे ज़बरदस्ती नहीं। और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैक्सिमम लोग चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखते हैं, सब्सक्राइब करके रख लो, क्योंकि देखो आपको आगे भी ऐसी वीडियोस मिलेंगे। और आईपीएल की नहीं, आईपीएल के बाद वर्ल्ड कप है, उसके बाद बहुत सारे इवेंट्स आते रहते हैं और ऐसे मैचेस की वीडियो जो आपको कोई बना के नहीं देगा, उस मैच में प्रॉफिट, अंडर रेटेड मैचेस की वीडियो जैसे नेपाल नामीबिया देशों के मैचेस जो होते हैं वो भी मिलेंगे। तो सब्सक्राइब कर लो अभी, बाद में ढूंढते रहोगे, ढूंढने से भी क्या पता मैं ना मिलूँ, तो इसलिए सब्सक्राइब कर लो। अब बात करते हैं एसआरएच की टीम का head to head record against RCB और वेन्यू रिकॉर्ड। तो अगेंस्ट आरसीबी मयंक अग्रवाल छब्बीस का एवरेज है, इकतालीस का एवरेज है त्रिपाठी, हेनरिक क्लासन का अड़सठ का एवरेज है, मार्करम का सिर्फ बीस का एवरेज है अगेंस्ट आरसीबी, अभिषेक शर्मा बाईस का एवरेज है, ट्रेविस हेड खेले नहीं है। और इस वेन्यू पे इक्यासी का एवरेज है ट्रेविस हेड, पैंतालीस का एवरेज है इस वेन्यू पे। और आर त्रिपाठी, आर त्रिपाठी का head to head venue record अच्छा है, लेकिन अभी खेल नहीं रहे, खेल भी रहे हैं तो काफ़ी नीचे आ रहे हैं। बॉलिंग से आठ मैच में नौ विकेट नटराजन, लेकिन इस वेन्यू पे एक ही मैच खेले और आठ मैच में नौ विकेट बी कुमार इस ग्राउंड पे, लेकिन इस टीम के अगेंस्ट इक्कीस मैच में अट्ठारह विकेट है। बाकी उनादकट का रिकॉर्ड उतना अच्छा है नहीं। तो ये हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड हो गए। इसके अलावा थोड़ा प्लेयर बैटल देखते हैं, यानी कौन किसके अगेंस्ट स्ट्रगल करता है। देखो विराट कोहली बी कुमार के अगेंस्ट चार बार आउट तो हुए हैं, लेकिन इक्यासी गेंदों में एक सौ नौ किया है। उनादकट को अच्छा खेला है, टी नटराजन को अच्छा खेला है, पैट कमिंस को अच्छा खेला है, मार्कंडे को अच्छा खेला है, किसी के सामने स्ट्रगल नहीं किया है। फॉफ डु प्लेसिस उनादकट के सामने तैंतीस गेंदों में दो बार आउट तो हुए हैं, लेकिन सत्तर रन भी बनाया। वहीं पैट कमिंस दो बार आउट कर चुके हैं इनको, लेकिन इक्यावन गेंदों में अस्सी बनाया। तो ये भी उतना ज़्यादा स्ट्रगल नहीं करते हैं। Will Jacks Marco Jansen के सामने उन्नीस गेंदों में चार बार आउट हुए, लेकिन वो खेल नहीं रहे। पटीदार उतना गेंदे किसी की खेली नहीं है। मैक्सवेल बी कुमार के सामने चौंतीस गेंदों में दो बार, नटराजन के तीस गेंदों में दो बार। तो बी कुमार और नटराजन के सामने मैक्सवेल का डब्बा थोड़ा गोल है। दिनेश कार्तिक उतना स्ट्रगल किसी के सामने नहीं करते हैं। ऐसे ही अगर हम बात करें एसआरएच के बैट्समैन का, तो ट्रेविस हेड ज़्यादा गेंदें खेली नहीं। अभिषेक शर्मा ने सिराज को काफ़ी अच्छा खेला है और यश दयाल को भी काफ़ी अच्छा खेला है। मार्करम ज़्यादा गेंदें नहीं खेली है किसी की, जोसेफ के सत्रह में सत्ताईस बनाया है। त्रिपाठी सिराज के सैंतालीस गेंदों में दो बार आउट हुए लेकिन अट्ठावन रन भी बनाए। क्लासेन सिराज के सामने सोलह गेंदों में दो बार लेकिन अट्ठाईस बनाए। जोसेफ के तीस गेंदों में दो बार आउट हुए लेकिन जोसेफ खेल नहीं रहे। तो ये हुआ कुछ प्लेयर बैटल। अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। कीपिंग सेक्शन में ज़्यादा सोचना नहीं है, हेनरिक क्लासेन ही एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे क्योंकि देखो भले ही इनकी टीम फर्स्ट बैटिंग करे या सेकंड बैटिंग करे, तेजी से रन चाहिए, इनको प्रमोशन भी मिल जाता है, विकेट कीपिंग भी करते हैं। पांचवें नंबर पे आप इनसे एटलीस्ट उम्मीद करो कि आएंगे ही आएंगे, चौथे पे भी आ सकते हैं। मस्ट पिक फर्स्ट इनिंग की बल्लेबाजी में कैप्टन भी बना सकते हो। दिनेश कार्तिक थोड़ा सा नीचे आ रहे हैं, फॉर्म काफ़ी अच्छा है लेकिन बल्लेबाजी क्रम देखते हुए थोड़ा नीचे आ रहे हैं तो मैंने छोड़ दिया। लेकिन जिस तरीके से आरसीबी के बैटर्स का हाल है, फॉर्म है, वो बहुत ख़राब है मिडल और ओवर्स में, तो हो सकता है इनकी बैटिंग फिर से आ जाए। तो अगर आपको ऐसा लगता है आप कर सकते हो, लेकिन अगर मिडल ओवर्स चल गया तो हो सक, मिडल ऑर्डर चल गया उनका तो हो सकता है इनकी बैटिंग ना आए, तो थोड़ा रिस्क फैक्टर है, इसलिए मैंने छोड़ दिया small league point of view से। मिनी जीएल वगैरह में ट्राई कर सकते हो conditionally. Virat Kohli must pick, किसी भी ऐसा पर्टिकुलर बॉलर के अगेंस्ट स्ट्रगल नहीं किया। बी कुमार के सामने आउट जरूर हुए हैं लेकिन अच्छा खासा स्ट्राइक रेट से रन भी किया है, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि स्विंग ना हो, यहाँ पे बैटिंग विकेट है तो ये फिर से अच्छा कर सकते हैं। फॉफ डुप्लेसिस का लास्ट दो मैचेस में 70 प्लस का स्कोर है against this team. Recent form भी अच्छा, अच्छी खासी फॉर्म में मेरे अकॉर्डिंग ये भी आज के मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन के अच्छे मटेरियल। ट्रेविस हेड भले ही इस टीम के अगेंस्ट खेले नहीं है लेकिन बैटिंग विकेट के एक शानदार खिलाड़ी है, बस थोड़ा सा स्पिन के अगेंस्ट फंसते हैं। पावर प्ले में स्पिन इनके अगेंस्ट दिख सकती है मैक्सवेल या Will Jacks, लेकिन देखो ये विकेट ना उतना ज़्यादा स्पिनर्स को असिस्ट भी नहीं करता है, बैटिंग के लिए अच्छा विकेट है, तो डेट्स वाई मैंने इनको कंसीडर अपनी टीम में किया है। उसके बाद अभिषेक शर्मा फॉर्म अच्छा दिखा है, टेक्निकली अच्छा शॉट खेलते हैं और ऐसा नहीं है कि ये तुक्के पे शॉट्स खेलते हैं या जो बस गेंद पे चढ़ा दिया चढ़ चल गए। ये सिस्टमेटिक मतलब टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है और टेक्निकली साउंड शॉट्स खेलते हैं। That's why मेरी टीम में ये है, इन पे काफ़ी भरोसा रहता है क्योंकि ये टेक्निक वाइज काफ़ी अच्छे हैं। मयंक अग्रवाल खेल नहीं रहे, त्रिपाठी का रिकॉर्ड अच्छा है लेकिन बल्लेबाजी क्रम नीचे है। एक एवरेज ऑप्शन पटीदार आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। अगर आप आरसीबी के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन को ड्रॉप कर रहे हो ना तो आप इनको लेके जा सकते हो क्योंकि तब इनको प्रमोशन मिलता है और अभी लास्ट दो मैचेज में अच्छी टच में दिखे हैं, अच्छा स्कोर भी कर रहे हैं तो हो सकता है फिर से टू डाउन आ जाए, तो कंडीशनली ट्राई कर सकते हो। लोमलो और अब्दुल समद बैटिंग से काफ़ी नीचे है तो स्मॉल लीग के उतने, उतने अच्छे पिक नहीं, ग्रैंड लीग में एक आध टीम में ट्राई कर लेना। मार्करम मस्ट पिक रहेंगे, हालांकि बॉलिंग तो नहीं डाल रहे हैं लेकिन एज बैटर रिलायबल बैटर है, थोड़ा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं और सामने वैसे वैसा कोई लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है नहीं, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ ये अच्छे रन्स बनाए, ज़रूरत पड़ती है तो कुछ बार बॉलिंग कर सकते हैं लेकिन चांसेस कम है। मैक्सवेल बहुत ख़राब फॉर्म है बैटिंग से लेकिन कभी भी ये अच्छी फॉर्म में आ सकते हैं, इनके क्वालिटी पे आप लोग डाउट मत करो, कभी भी बड़ा स्कोर आ सकता है, प्लस एक दो ओवर गेंदबाजी है इसलिए मैंने ले लिया है। कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने पर थोड़ा सोचना पड़ेगा क्योंकि रिस्क हो जाएगा क्योंकि फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। ग्रीन खेल नहीं रहे, मार्को एंसन खेल नहीं रहे, मार्को एंसन खेलते तो कैप्टनसी के मटेरियल है, पता नहीं क्यों नहीं खिलाया जा रहा है। Will Jacks को मैंने ले लिया है, देखो बैटिंग से अच्छा करते हैं, मार्को एंसन के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं लेकिन मार्को एंसन खेल नहीं रहे।
ओवरऑल मस्ट पिक रहेंगे, थोड़ा स्विंगिंग कंडीशन रहा तो छोड़ सकते हो, लेकिन देखो वन डाउन आ रहे हैं, वहाँ पे उतना ज़्यादा स्विंग होने की उम्मीद नहीं है चिन्ना स्वामी पे। मस्ट पिक रहेंगे, थोड़ा बहुत बॉलिंग कर सकते हैं एक आध ओवर, और ये भी ना तेज़ी से रन बटोरने के लिए जाने जाते हैं, पावर प्ले को मैक्सिमाइज करने देखते हैं, लेकिन इनकी टीम इनको वन डाउन भेज रही है, तो ये भी देखो कि वन डाउन पे ये कैसा खेलते हैं। थोड़ा सा डिसेंट ऑप्शन मैं कहूँगा, मस्ट पिक मैंने सिर्फ इसलिए बोला क्योंकि बॉलिंग बैकअप है, अदरवाइज अगर ये ओपन करते तो आप इनको वीसी भी बना सकते थे ग्रैंड लीग में पिच को देखते हुए। शाहबाज अहमद एक average option, Nitish Reddy last match में त्रिपाठी आए थे एज इंपैक्ट प्लेयर, एक बॉलर कम था, इनको ओवर मिल गया, और हो सकता है देखो इस मैच में भी त्रिपाठी आए लेकिन इनको टू डाउन भेजा जाए, इन्होंने टू डाउन पे आके चौंसठ रन की पारी खेली है, डोमेस्टिकली भी हाईली टैलेंटेड माने जाते हैं, तो आप लोग कंसीडर करना चाहो कर सकते हो, बॉलिंग का श्योरिटी नहीं है। अगर मेरे को ऐसा लगेगा ना कि अब इनकी टीम एक बैटर को ही लेके आएगी इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे और पांचवें गेंदबाज के रूप में नीतीश कुमार रेड्डी और शाहबाज अहमद खेल रहे हैं, तो मैं डेफिनेटली फिर इनको अपनी टीम में लेके जाऊंगा, फिर मुझे मैक्सवेल को ही क्यों ना ड्रॉप करना पड़े, ये ध्यान रखना। ये खराब पिक नहीं रहेंगे, थोड़ा कंडीशन देखना पड़ेगा आफ्टर टॉस कि कितने चांसेस हैं इनके बॉलिंग कर, करने के और बैटिंग आने के, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग लेंगे। अभी के लिए बॉलिंग सेक्शन से मैंने लिया हुआ है पैट कमिंस को, मस्ट पिक रहेंगे चाहे कोई भी नहीं हो, हर एक मैच में विकेट निकाला है, जरूरत पड़ती है तो रन भी बना सकते हैं। बी कुमार स्विंगिंग कंडीशन के ज़्यादा अच्छे गेंदबाज, अदरवाइज ऐसे फ्लैट ट्रैक पे एक एवरेज गेंदबाज मैंने अभी के लिए छोड़ दिया है। विराट कोहली को चार बार आउट किया लेकिन रन भी खाए, ये बैटिंग को फेवर करेगा विकेट, तो मैं ज़्यादा उम्मीद कर नहीं रहा। टॉपली को मैंने लिया है, फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी में डेथ में आ सकते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है। सिराज फ्लैट ट्रैक पे हमेशा से एक एवरेज ऑप्शन, कभी कभार टीम ने अच्छा परफॉर्म कर दिया तो डोमिनेटिंग साइड पे है इनकी टीम, तो गुच्छे में विकेट मिल सकते हैं, अदरवाइज पिच से जब हेल्प नहीं रहता तो ये एक क्लूलेस गेंदबाज हो जाते, उतना अच्छा इनको विकेट से हेल्प मिलता नहीं है, ठीक है। इसके बाद टी नटराजन की बात करें, ये विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज हैं, इनकी गेंदबाजी पे कंट्रोल काफ़ी अच्छा है, यॉर्कर लेंथ पे लगातार गेंदबाजी कर सकते हैं डेथ ओवर्स में, और ये बहुत अच्छी एबिलिटी है, ये इनकी स्ट्रेंथ बढ़ाती है, इसलिए मैंने इनको लिया है। फर्स्ट इनिंग में डेथ में आएंगे, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है। सेकंड इनिंग में भी आप इनको कंसीडर कर सकते हो, आरसीबी की टीम कोलेप्स कर सकती है, ठीक है। और सिराज को मिनी जीएल में ही ट्राई करना है, स्मॉल लीग के उतने अच्छे ऑप्शन नहीं। उनादकट एक एवरेज ऑप्शन है, रीजन कभी भी रन खर्च देते हैं और कभी कभी रन खर्चने के चक्कर में विकेट मिल जाता है, लेकिन वो बार बार नहीं होता। आकाशदीप एक एवरेज ऑप्शन, उतने विकेट टेकिंग नेचर के नहीं है, लेकिन अगर आप आरसीबी के फेवर में टीम बना रहे हो तो एक आध टीम में ले लेना। विजय कुमार विशक कभी भी इनका भी ओवर कर सकता है, ये भी एक डिसेंट ऑप्शन है, मैं उतना अच्छा नहीं कहूँगा। नीचे आओ तो और कोई उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं जो कि खेल रहा हो। अब हम चलते हैं दोस्तों टीम सेलेक्ट टीम प्रीव्यू की तरफ। अभी के लिए जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से है। कप्तानी मैंने विराट कोहली, वाइस कप्तानी ट्रेविस हेड को दिया है। देखो Faf du Plessis, Aiden Markram and Heinrich Klaasen if इनकी टीम फर्स्ट बैट करे तो, तो ये लोग भी अच्छे ऑप्शन है, आप इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। मैंने ये ओपन करेंगे दोनों के दोनों, इनके रिकॉर्ड अच्छे हैं विराट कोहली के, इन पे मैंने थोड़ा भरोसा दिखाया, थोड़े हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं, तो आप सेफ जाने के लिए मार्करम या क्लासेन को फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करें तो इनको भी कर सकते हो। मैं शायद इनकी टीम अगर फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करे तो क्लासेन को ही वीसी कर दूंगा।
तो अकॉर्डिंगली आपको अपना कैप्टन वाइस कैप्टन चुनना है। ये तो मैंने जस्ट आपको अपना बताया। बाकी देखो ये स्मॉल लीग की टीम है, तीन चार मेंबर वाली, इसे ग्रैंड लीग में मत लगा लेना। अब देखो स्मॉल लीग की टीम है, इसमें चेंजेस भी पॉसिबल हैं, ये फाइनल टीम तो नहीं है। फाइनल टीम आपको आफ्टर टॉस में टेलीग्राम पे दूंगा, कंडीशनली किस तरीके से हमें चेंजेस करना है सारी चीज़ें वीडियो में समझाया है। तो आफ्टर टॉस की अपडेट के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा और फाइनल अपडेट्स के लिए जो भी चीज़ें वो भी टेलीग्राम पे मिलेगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वहाँ सारी अपडेट मिलेगी। वीडियो में जो पॉइंट समझाया गया दोनों को जब मिक्स करोगे तो आपको समझेगा कि किस तरीके से आपको टीम बनाना है, तो आप खुद से अपनी टीम बना पाओगे। बाकी जैसे मैंने बोला कि ये तीन चार मेंबर की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में मत लगा लेना। ग्रैंड लीग के लिए जस्ट आपको समझाने के लिए मैं एक टीम दिखा देता हूँ, क्योंकि ग्रैंड लीग में लक बहुत लगता है और अगर आपके पास लक है, आपने थोड़ी बहुत भी अपनी स्किल्स के ऊपर वर्क किए तो हो सकता है आपका रैंक अच्छा आ जाए। अब वो स्किल्स के ऊपर कैसे वर्क करना है, ये जो टीम है मैंने जस्ट आपको समझाने के लिए बताया कि कैसे आप रोटेट कर सकते हो प्लेयर्स को। जैसे रजत पाटीदार, नीतीश कुमार रेड्डी, टॉपली, नटराजन, शाहबाज अहमद, इनको एज प्लेयर रोटेट करो। प्लस ये जो चार ऑप्शंस बताए इसमें Klaasen, Will Jacks, Abhishek Sharma, Glenn Maxwell, इनको as captain vice captain rotate करो। जैसे मैंने Will Jacks as captain और यहाँ पे कोहली को मिस किया है और ट्रेविस हेड को, और अभिषेक शर्मा एज वीसी गया हूँ मैं। बाकी यहाँ पर मैंने बी कुमार को भी ले लिया है, मैंने थोड़ा फेवर किया है यहाँ पर एस आर एच को, ठीक है। यहाँ पे मैंने सिर्फ टॉपली को लिया है। तो इस तरीके से आप भी रोटेशन करके अलग अलग कॉम्बिनेशन बना सकते हो। अगर आपके पास लक है ना उस दिन तो आपकी रैंक जरूर अच्छी आएगी। बाकी ये स्मॉल लीग की टीम है, इसमें कुछ भी चेंज होगा मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा बिल्कुल फ्री में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है इसलिए बोला जाता है और बिल्कुल फ्री है।